चेंगदू चीन का शहर है जहां विश्व विश्वविद्यालय खेल आयोजित हुए हैं। चीन पहले पायदान पर रहा सर्वाधिक पदक पदक पा करके। कोरिया दूसरे स्थान पर रहा, फिर तीसरे स्थान पर पदक तालिका में जापान रहा। भारत नौ स्वर्ण, तीन रजत और पाँच कांस्य जीतकर ये चौथे स्थान पर रहा। कुल सत्रह पदक भारत ने जीते। भारत का ये सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन भी था। भारत की तरफ से सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन जिसने किया ऐश्वर्य तोमर ने, निशानेबाज हैं। इन्होंने तीन स्वर्ण पदक अर्थात हैट्रिक लगाई स्वर्ण पदकों की। किसने? ऐश्वर्य तोमर ने। हॉकी में भारतीय महिला हॉकी टीम ने स्पेन को हरा करके सौवीं वर्षगांठ स्पेनिश हॉकी फेडरेशन टूर्नामेंट जीत लिया है। कहाँ पर? स्पेन में। P S L V C fifty six Chandrayaan three के लॉन्चिंग के बाद पहला जो मिशन रहा इसरो का P S L V C fifty six, इसके माध्यम से इसने सात सिंगापुरी उपग्रहों का विमोचन किया। भारत दक्षिण एशिया का पहला प्रजाति अस्तित्व केंद्र भारत में ये खोला गया है या खोला जाएगा। ये विश्व का दसवां होगा। Centre for species survival, IUCN के स्पीसीज सर्वाइवल कमीशन और भारतीय वन्य जीव ट्रस्ट डब्ल्यूटीआई ने इसके लिए समझौता किया है कि दक्षिण एशिया का पहला प्रजाति अस्तित्व केंद्र भारत में स्थापित होगा। यूरिया गोल्ड हाल ही में चर्चा में रहा। सल्फर से लेपित यूरिया की नई किस्म है। सबसे महत्वपूर्ण बात तो यह है, इसमें सल्फर का लेप हुआ है, गोल्ड का नहीं। प्रधानमंत्री के द्वारा सीकर राजस्थान में यह लॉन्च किया गया। नीम लेपित यूरिया और पारंपरिक यूरिया से ये कई मायनों में बेहतर है। यूरिया की बात करें तो नाइट्रोजन के प्रदान करने के लिए ताकि पौधों का, पत्तियों का विकास हो सके और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मदद करने के लिए यूरिया का प्रयोग किया जाता है। इसीलिए फूल वाले जो पौधे होते हैं विशेषकर उसमें यूरिया बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। तो उस अब परंपरागत यूरिया जो उपयोग हो रहा था इससे कई गुना बेहतर यूरिया अर्थात यूरिया गोल्ड लॉन्च कर दिया गया है। ये नाइट्रोजन की क्रमिक रिलीज करता है, अर्थात क्रम से रिलीज करता है। इससे क्या होता है, नाइट्रोजन की खपत एक तो कम और प्रभावी होती है, कुशल प्रयोग होता है जो उर्वरक है। दूसरा, इसका लंबा जीवन काल इसलिए हो जाता है। समग्र उर्वरक उपयोग भी इस तरह से कम होता है। इसलिए 15 किलो जो यूरिया गोल्ड है वो 20 किलो या इससे अधिक के परंपरागत यूरिया के बराबर ये प्रभावी होता है।
वेस्टर्न ट्रैगोपैन तीतर परिवार का पक्षी है, हिमाचल प्रदेश का राज्य पक्षी इसको घोषित किया गया है। प्रधानमंत्री कुसुम योजना, किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, ये एक योजना थी मार्च 2019 में भारत सरकार द्वारा शुरू की गई थी। इसका लक्ष्य दिसंबर 2022 तक 30.8 गीगावाट सौर क्षमता कृषि क्षेत्र में विकसित करने का था। इससे 3.5 मिलियन से अधिक किसानों को लाभान्वित किया जाना था। इसके तीन घटक थे, अर्थात 30.8 गीगावाट की जो सौर ऊर्जा है वो इसके तीन घटक थे प्राप्त करने के। पहला, ग्रिड कनेक्टेड सौर ऊर्जा संयंत्र जिसकी कुल क्षमता 10 गीगावाट होगी। इनमें जितने भी ग्रिड लगेंगे प्रत्येक 500 किलोवाट से लेकर 2 मेगावाट तक के होंगे, कुल मिलाकर के 10 गीगावाट की क्षमता। दूसरा जो घटक है 2 मिलियन स्टैंड अलोन सौर पंप स्थापित करना, और तीसरा है डेढ़ मिलियन ग्रिड से जुड़े पंप, पंप जो कृषि पंप होते हैं उनको सौर ऊर्जा से संचालित करना। तो ये तीन घटक से कुल मिलाकर 30.8 गीगावाट सौर क्षमता स्थापित करना लक्ष्य था। रिपोर्ट भी साथ-साथ प्रस्तुत की गई कि दो दशमलव चार छः मिलियन किसान इससे लाभान्वित हो चुके हैं। योजना को 31 मार्च 2026 तक बढ़ा दिया गया है। योजना अवधि इसके पहले दिसंबर 2022 तक थी। सा क्या है तो एशिया की अब तक की सबसे ऊँची भूमि कला समूह प्रदर्शनी है। लेह लद्दाख में ये आयोजित हुई है। वासिप्पू इयक्कम तमिलनाडु सरकार की छात्रों में पढ़ने को बढ़ावा, पढ़ने में रुचि को बढ़ावा देने के लिए ये योजना शुरू की गई। इसको हाल ही में कक्षा चार से कक्षा नौ तक के जो विद्यार्थी हैं उनके लिए योजना है। अभी हाल ही में सरकार के द्वारा, तमिलनाडु सरकार के द्वारा इसको और ज़्यादा विस्तारित किया गया। अभी तक पायलट तौर पर इसको शुरू किया गया था। सात उत्पादों को अभी हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया। इसमें उत्तर प्रदेश का जलेसर धातु शिल्प है, गोवा का मनकुराद आम और गोवन बेबिका जो कि हलवा एक प्रकार का होता है। राजस्थान का चार राजस्थान के चार उत्पादों को जीआई टैग दिया गया। उदयपुर कोफ्तकारी धातु शिल्प, बीकानेर काशीदागारी शिल्प, जोधपुर बंधेज शिल्प और बीकानेर उस्ता कला शिल्प। देवारी गांव ये मेजा प्रयागराज में स्थित है। यहाँ पे सरकार द्वारा ग्रामीण पर्यटन केंद्र के रूप में विकास इसका किया जाएगा।
Devendra Sura, the tree man of Haryana इनको कहा जाता है, कांस्टेबल हैं, अभी हाल ही में चर्चा में रहे। टीम इनकी पर्यावरण मित्र के नाम से जानी जाती है। इसके साथ वर्ष 2011 से सालाना 30 से चालीस हजार पेड़ इन्होंने लगाए हैं। अपना वेतन और ऋण इसके लिए ये लेते हैं, अपने वेतन से खर्च करते हैं। उत्तर प्रदेश, यहाँ 10 वर्षों के लिए उत्तर प्रदेश जल पर्यटन व साहसिक खेल नीति 2023 को मंजूरी दी गई। कितने वर्ष के लिए ये ध्यान रखना है, दो दस वर्ष के लिए, अर्थात 23 से 33 तक के लिए रहेगा। आयुष्मान भारत योजना 2018 में ये शुरू की गई थी। अभी हाल ही में रिपोर्ट आई है कि आयुष्मान कार्ड प्राप्तकर्ताओं में उनचास प्रतिशत महिलाएँ हैं। ये मुख्य परीक्षा के लिए आंकड़ा महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री जनधन योजना 2014 में जो शुरू की गई थी, उनचास करोड़ से अधिक खाते इसके तहत खोले गए हैं। दो लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा इसमें जमा हैं, ये सरकारी आंकड़े हैं। म्यांमार, यहाँ छः माह के लिए आपातकाल को बढ़ा दिया गया है। फरवरी 2021 में जुंटा समूह के द्वारा वहाँ की सरकार, जो लोकतांत्रिक सरकार थी, अपदस्थ करके आपातकाल लगा दिया गया था। तो अभी छह माह के लिए इसको बढ़ा दिया गया है। वर्ल्ड क्वाइन क्रिप्टो प्रोजेक्ट किसके द्वारा शुरू किया गया ये पूछेगा तो ओपन एआई कंपनी के द्वारा शुरू किया गया है। चैट बॉट की जो प्रदाता कंपनी है, चैट बॉट जो इस समय बहुत प्रसिद्ध है, उस ऐप को भी ओपन एआई ने बनाया है। ओपन एआई के जो सीईओ हैं सैम अल्टमैन हैं। बहुत तेज़ी से फैल रही है कंपनी है, बहुत तेज़ी से ये, ये चर्चित हुई है you open AI. सार्वभौमिक डिजिटल पहचान के लिए वर्ल्ड कॉइन क्रिप्टो प्रोजेक्ट ये शुरू किया गया है इसके द्वारा। कांचीपुरम तमिलनाडु का जिला है। यहाँ फॉक्सकॉन जो कि ताइवान की कंपनी है, मोबाइल कंपनी है, इसके द्वारा मोबाइल कंपोनेंट निर्माण केंद्र की स्थापना की जाएगी। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष, इसने मध्य प्रदेश सरकार के साथ मिलकर के एक चैटबॉट लॉन्च किया है। इसका नाम क्या है याद रखिएगा, just ask. ADR report 2023 association of democratic reform संस्था के द्वारा एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई। इसके अनुसार सर्वाधिक अरबपति विधायक देश में कर्नाटक में रहते हैं, उसके बाद महाराष्ट्र, तीसरे स्थान पे आंध्र प्रदेश है अरबपति विधायकों के मामले में, चौथे स्थान पे उत्तर प्रदेश है। डी शिवकुमार ये सबसे अमीर विधायक हैं देश भर के, अगर विधायकों की बात करें, कांग्रेस के विधायक हैं कर्नाटक के, उप मुख्यमंत्री भी हैं वर्तमान में। वहीं निर्मल कुमार पश्चिम बंगाल के ये सबसे गरीब विधायक हैं, अर्थात सबसे कम संपत्ति पैसे वाले विधायक हैं ये। सबसे अमीर मुख्यमंत्री देश का कौन है? जगन मोहन रेड्डी, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री। सबसे गरीब मुख्यमंत्री कौन है देश की? ममता बनर्जी, वेस्ट बंगाल की।
कारगिल एक यात्री की जुबानी अभी पुस्तक लॉन्च हुई, किसकी है? ऋषिराज की पुस्तक है। मैसाचुसेट्स विश्वविद्यालय, जिसको एमआईटी भी एक संस्था के रूप में जानते हैं आप, यूएसए में स्थित है। हाइग्रो इलेक्ट्रिसिटी का विकास इसने किया है, अर्थात जो आर्द्रता होती है उससे इलेक्ट्रिसिटी का विकास किस विश्वविद्यालय ने किया है? मैसाचुसेट्स विश्वविद्यालय, याद रखिएगा। असम मुख्यमंत्री के द्वारा, मुख्यमंत्री कौन है वहाँ के? बिस्वा शर्मा है, हेमंत बिस्वा शर्मा। इनके द्वारा अमृत वृक्ष आंदोलन पहल आरंभ किया गया है। अमृत वृक्ष आंदोलन पहल 17 सितंबर को राज्य भर में एक करोड़ पौधे लगाने का लक्ष्य है। इसमें लोगों को इसके लिए साथ आने का, एनजीओज को, लोगों को साथ आने का आमंत्रण दिया गया है, घोषणा की गई है, आह्वान किया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा 1 अगस्त को उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग का गठन कर दिया गया, मंजूरी दे दी गई। अर्थात यूपी एजुकेशन सर्विस कमीशन अब कार्य करेगा। सभी तरह के जो वैकेंसीज होती हैं शिक्षा से जुड़ी, उच्च शिक्षा से जुड़ी, माध्यमिक प्राथमिक शिक्षा से जुड़ी, वो यहीं से होंगी। इसका मुख्यालय प्रयागराज में होगा। एक अध्यक्ष और 12 सदस्य, कुल 13 सदस्य इसमें होंगे। मासी पोर्टल बाल अधिकार संरक्षण आयोग द्वारा इस पोर्टल को लॉन्च किया गया। बाल देखभाल संस्थानों जो किशोर न्याय अधिनियम के तहत स्थापित किए जाते हैं, इनकी निगरानी तथा कुशल निरीक्षण के लिए मासी पोर्टल जारी किया गया है। न्यायमूर्ति जी रोहिणी आयोग, जो कि ओबीसी उपवर्गीकरण के संबंध में बनाया गया था 2017 में, छह वर्ष के बाद इसने अपनी रिपोर्ट सौंप दी है सामाजिक न्याय व अधिकारिता मंत्रालय को। जल दोस्त एयरबोट, ये नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज द्वारा एनएएल के द्वारा विकसित किया गया एयरबोट है। ये जल निकायों को खरपतवार आदि नष्ट करके उसको साफ करने के लिए डिजाइन किया गया है। आपको बता दें कि 1 जून उन्नीस सौ उनसठ को सीएसआईआर के अंतर्गत नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज एनएएल की स्थापना हुई थी नई दिल्ली में। इसका मुख्य कार्यालय अब बेंगलुरु शिफ्ट हो गया है। राजमार्ग यात्रा मोबाइल ऐप है, national highway authority of India द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। स्टडी इन इंडिया पोर्टल अभी हाल ही में शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा नई दिल्ली में लॉन्च किया गया। भारत में विदेशी छात्रों को शिक्षा देने के लिए, प्रेरित करने के लिए शुरू किया गया है। गुकेश डी भारत के ग्रैंड मास्टर शतरंज खिलाड़ी हैं। क्लासिक चेस की लाइव रैंकिंग में भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बन गए। सैंतीस वर्षों से अर्थात उन्नीस से इस स्थान पर काबिज विश्वनाथन आनंद को इन्होंने पछाड़ दिया। विश्वनाथन आनंद अब इंडिया की रैंकिंग में दूसरे स्थान पर चले गए हैं। वहीं विश्व रैंकिंग में अगर देखें फीडे के तो नौवें स्थान पर गुकेश डी पहुँच गए हैं टॉप टेन में और विश्वनाथन आनंद दसवें स्थान पर हैं अब। वहीं भारत की अगर दृष्टि देखें तो तीसरे स्थान पे विदित गुजराती हैं, ठीक है, और विश्व की दृष्टि देखें तो पहले स्थान पे कौन है? मैग्नस कार्लसन है। नया सवेरा योजना किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के द्वारा। हाल ही में चर्चा में रहा जब स्मृति ईरानी ने एक आंकड़ा दिया कि बीस हजार अल्पसंख्यक छात्र इससे लाभान्वित हो चुके हैं। सोहिनी सिन्हा चर्चा में रही, भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक हैं। साल्ट लेक सिटी अमेरिका में एफबीआई के फील्ड ऑफिस की ये प्रमुख बनी हैं। टाइफून खानून, ये जापान व ताइवान में भारी चक्रवात आया है, इसलिए खानून चर्चा में है। विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 जो कि बर्लिन जर्मनी में आयोजित हुए, भारतीय महिला कंपाउंड टीम ने स्वर्ण पदक जीता। ज्योति सुरेखा, परनीत कौर और अदिति गोपीचंद इसमें शामिल थीं। आराश या डोर्रा क्षेत्र तेल व गैस क्षेत्र है, अपतटीय क्षेत्र है अरब का। सऊदी अरब और कुवैत ने हाल ही में घोषणा की कि ये इनका संप्रभु क्षेत्र है। ईरान को लेकर के, ईरान के साथ इनका विवाद चल रहा है इस क्षेत्र को लेकर के। झारखंड विधानसभा यहाँ प्रतियोगी परीक्षाओं में नकल रोकने के लिए विधेयक पारित कर दिया गया। कठोर कानून बनाया गया है जिसमें तीन वर्ष के कैद और पाँच लाख रुपए जुर्माना का प्रावधान है। दोबारा करने पर और कड़े कड़े प्रावधान रखे गए हैं। इसके पहले गुजरात विधानसभा ने भी इस तरह का विधेयक पारित कर दिया है। द वाटर चैलेंज, भारत में जल चुनौती से निपटने के लिए ये द वाटर चैलेंज शुरू किया जा रहा है। किसके द्वारा? इजराइल और सर्कल फाउंडर्स क्लब या द सर्कल जिसको कहा जाता है, इनके द्वारा। Oil India limited OIL Bharat की तेरहवीं महारत्न कंपनी बन गई है। पिछले तीन वर्षों का औसत टर्नओवर पच्चीस हजार करोड़ रुपए जिस कंपनी का हो या इससे अधिक हो, औसत वार्षिक शुद्ध संपत्ति जिसकी पंद्रह हजार करोड़ प्लस हो, पिछले तीन वर्षों के दौरान औसत वार्षिक शुद्ध लाभ जिन कंपनियों का पाँच हजार करोड़ से अधिक हो, उनको महारत्न के लिए एलिजिबल समझा जाता है और वित्त मंत्रालय इसके लिए सूचीबद्ध करने के लिए आग्रह करती है सरकार से, और उसके बाद सरकार इसको घोषित कर देती है। तेरह महारत्न, चौदह नवरत्न और चौहत्तर मिनीरत्न इस समय भारत में हैं। ओएनजीसी विदेश लिमिटेड जो कि ओएनजीसी की एक संस्था है, ये चौदहवीं नवरत्न घोषित की गई है हाल ही में। तो कुल चौदह नवरत्न हो गए हैं, तेरह महारत्न हो गए हैं, चौहत्तर मिनी रत्न हो गए हैं।